आखिर ये परिवर्तन, ये बदलाव आया कैसे? ब्यूरोक्रेसी वही है, लोग वही हैं, फिर कैसे इतना तेज काम हुआ? इसकी वजह यही रही कि हमने शहरीकरण को चुनौती नहीं बल्कि अवसर के रूप में देखा। हमारे देश में पहले कभी metro को लेकर कोई नीति ही नहीं थी। कोई नेता कहीं वायदा कराता था, कोई सरकार किसी को संतुष्ट करने के लिए metro का ऐलान कर देती थी। हमारी सरकार ने इस एडहोकिज्म से बाहर आकर के metro के संबंध में पॉलिसी भी बनाई और उसे चौतरफा रणनीति के साथ लागू भी किया। हमने जोर दिया स्थानीय मांग के हिसाब से काम करने पर। हमने जोर दिया स्थानीय मानकों को बढ़ावा देने पर। हमने जोर दिया मेक इन India के ज्यादा से ज्यादा विस्तार पर। हमने जोर दिया आधुनिक टेक्नोलॉजी के उपयोग पर। साथियों, आप में से अधिकांश लोग ये जानते हैं कि देश के अलग-अलग शहरों की अलग-अलग आवश्यकताएं, अलग-अलग आकांक्षाएं और अलग-अलग चुनौतियां होती हैं। अगर हम एक ही फिक्स मॉडल बनाकर metro रेल का संचालन करते तो तेजी से विस्तार संभव ही नहीं था। हमने ध्यान दिया कि metro का विस्तार, ट्रांसपोर्ट के आधुनिक तौर तरीकों का इस्तेमाल, शहर के लोगों की जरूरतों और वहां की प्रोफेशनल लाइफस्टाइल के हिसाब से ही होना चाहिए। यही वजह है कि अलग-अलग शहरों में अलग-अलग तरह ही अलग-अलग प्रकार की metro रेल पर काम हो रहा है। मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं। आरआरटीएस यानी regional rapid transit system, Delhi Meerut RRTS का शानदार मॉडल दिल्ली और मेरठ की दूरी को घटाकर एक घंटे से भी कम कर देगा। Metro लाइट, उन शहरों में जहां यात्री संख्या कम है, वहां metro लाइट वर्जन पर काम हो रहा है। ये सामान्य metro की 40 प्रतिशत लागत से ही तैयार हो जाती है। Metro नियो, जिन शहरों में सवारियां और भी कम हैं, वहां पर metro नियो पर काम हो रहा है। ये सामान्य metro की 25 प्रतिशत लागत से ही तैयार हो जाती है। इसी तरह है वाटर metro.
ये भी आउट ऑफ द बॉक्स सोच का उदाहरण है। जिन शहरों में बड़ी वाटर बॉडीज हैं, वहां के लिए अब वाटर metro पर काम किया जा रहा है। इससे शहरों को बेहतर कनेक्टिविटी के साथ ही उनके पास मौजूद द्वीपों के लोगों को लास्ट माइल कनेक्टिविटी का लाभ मिल सकेगा। कोची में यह काम तेजी से चल रहा है। और साथियों, हमें ये भी ध्यान रखना है कि metro आज सिर्फ सुविधा संपन्न पब्लिक ट्रांसपोर्ट का माध्यम भर नहीं है, ये प्रदूषण कम करने का भी बहुत बड़ा जरिया है। Metro नेटवर्क के कारण सड़क से हजारों वाहन कम हुए हैं, जो प्रदूषण का और जाम का कारण बनते थे। साथियों, metro सर्विसेज के विस्तार के लिए मेक इन India भी उतना ही महत्वपूर्ण है। मेक इन India से लागत कम होती है, विदेशी मुद्रा बचती है और देश में ही लोगों को ज्यादा से ज्यादा रोजगार मिलता है।